हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे। आइए आज आपका नया पाठ रचनाएँ समझना शुरू करते हैं। कक्षा नौ में आपने एक पटरी तथा प्रकार का प्रयोग करके कुछ रचनाएँ की थी, जैसे किसी कोण को समद्विभाजित करना, किसी रेखाखंड का लंब समद्विभाजक खींचना, कुछ त्रिभुजों की रचनाएँ करना इत्यादि तथा उनका औचित्य भी दिया था। इस अध्याय में हम पिछली रचनाओं के ज्ञान का उपयोग करते हुए कुछ और रचनाओं का अध्ययन करेंगे। ये रचनाएँ क्यों हो जाती हैं, इनसे संबंधित कुछ गणितीय व्याख्या भी आपको देनी होगी। तो चलिए एक रेखाखंड को दिए हुए अनुपात में विभाजित करना सीखते हैं। एक रेखाखंड ए बी दिया है, हम इसको m संबंधे n के अनुपात में विभाजित करना चाहते हैं। प्रक्रिया को समझने में सहायता करने के लिए हम m बराबर तीन और n बराबर दो लेंगे। तो आइए हम यहाँ पर एक रेखाखंड लेते हैं ए बी। अब बी ए एक्स एक न्यून कोण हम बना लेते हैं। ए एक्स पर हम बराबर तीन प्लस दो पाँच, पाँच हिस्से बराबर काटेंगे। दो, तीन, चार और ये हो गए पाँच। इनको हम A one, A two, A three, A four और ए फाइव लिख देते हैं। अब हम ए फाइव बी को इस प्रकार मिला देंगे। अब हम ए फाइव बी के समांतर ए थ्री से एक रेखा खींचेंगे। देखिए, ये कोण देख लेते हैं कितनी है। बिल्कुल उतनी ही कोण हम यहाँ बनाएंगे और इस प्रकार ये हम समांतर रेखा खींचेंगे। हम ये देखते हैं कि ए थ्री सी ये रेखा ए बी को सी पर प्रतिच्छेद करती है और ए सी संबंधे सी बी तीन संबंधे दो होगा। चलिए बच्चों, रचना की पुष्टि समझते हैं। इसमें ए थ्री सी समांतर है ए फाइव बी के। आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय द्वारा ए ए थ्री बटा ए थ्री ए पाँच बराबर है ए सी बटा सी बी। रचना से ए ए थ्री बटा ए थ्री ए फाइव बराबर है तीन बटा दो। अतः ए सी बटा सी बी भी बराबर होगा तीन बटा दो। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि बिंदु सी ए बी को तीन संबंधे दो में विभाजित करता है। ठीक है बच्चों, आइए इसी हम रचना को दूसरी विधि से समझते हैं। इस विधि में हम ये हमने रेखाखंड लिया ए बी, देखिए बच्चों, हमने यहाँ पर ए बी रेखाखंड लिया, फिर हमने न्यून कोण बनाया B A X. A X हमने एक किरण खींची जिसमें ये न्यून कोण और ए बी वाई ये दोनों कोण बराबर लिए। फिर हमने किरण ए एक्स पर तीन बराबर हिस्से बनाए A one, A two, A three, इस प्रकार कि ए ए वन बराबर है ए वन ए टू के और ए वन ए टू बराबर है ए टू ए थ्री के। उतना ही बराबर हिस्सा हमने बी बी वन बराबर बी वन बी टू लिया। फिर हमने ए थ्री और बी टू को जोड़ दिया। हम देखते हैं कि ये रेखा ए सी को सी पे प्रतिच्छेद करती है। अब हम रचना की पुष्टि समझ लेते हैं। हम देखते हैं कि कोण A three A C, A three A C और कोण बी टू बी सी ये क्या है? एकांतर कोण है। और कोण A three C A, A three C A और बी टू सी बी ये दोनों कोण क्या हैं? शीर्षाभिमुख कोण हैं। इस प्रकार त्रिभुज ए ए थ्री सी और त्रिभुज बी बी टू सी ये क्या हुए? ए ए समरूपता कसौटी से समरूप हुए। अब ए ए थ्री, ये देखिए ए ए थ्री बटा बी बी टू बराबर हुआ ए सी बटा बी सी। परंतु रचना द्वारा हम देख रहे हैं ए ए थ्री बटा बी बी टू बराबर है तीन बटा दो, अतः ए सी बटा सी बी भी बराबर होगा तीन बटा दो। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि बिंदु सी ए बी को तीन संबंधे दो अनुपात में विभाजित करता है। समझ में आया बच्चों? तो ये दूसरी विधि थी एक रेखाखंड को अनुपात में विभाजित करने की। आइए अब दूसरी रचना समझते हैं।
एक दिए हुए त्रिभुज ABC के समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए, जिसकी भुजाएँ दिए गए त्रिभुज की संगत भुजाओं की तीन बटा चार हों। आइए हम एक त्रिभुज बना लेते हैं। ABC त्रिभुज बना के हम एक किरण सी बी एक्स बनाएँगे। तीन बटा चार, चार तीन से बड़ा है, इसलिए हम यहाँ चार हिस्से बनाएँगे। इनको नाम देंगे B one, B two, B three, B four और बी फोर सी को जोड़ देंगे इस प्रकार। अब तीन बटा चार, इसका मतलब बी थ्री पे हम एक रेखा खींचेंगे जो बी फोर सी के समांतर होगी। देखिए, इसको नाम दे देते हैं सी डैश। हम देखते हैं कि बी थ्री सी डैश जो बी फोर सी के समांतर है वो बी सी को सी डैश पर प्रतिच्छेद करती है। अब हम सी डैश से एक रेखा खींचेंगे जो ए सी के समांतर होगी।
इसको नाम दे देंगे ए डैश सी डैश। अब देखिए ए डैश सी डैश समांतर है ए सी के। आइए बच्चों, अब हम इस रचना की पुष्टि समझ लेते हैं। ये देखिए, रचना से हम देख रहे हैं बी सी डैश बटा सी डैश सी बराबर है तीन बटा एक। इसलिए बी सी बटा बी सी डैश हम कैसे लिख पाएंगे? बी सी को हम लिखेंगे B C dash plus C dash C बटा बी सी डैश। अब हम इसको लिख लेते हैं बी सी डैश बटा B C dash plus C dash C बटा बी सी डैश। ये हम काट देंगे तो हो गया एक, एक प्लस, और ये हमारे पास कितना हिस्सा था? एक, एक बटा तीन। इस प्रकार इसको हल करके हमें मिलेगा चार बटा तीन, अर्थात बी सी डैश बटा बी सी बराबर हुआ तीन बटा चार। और हम ये भी देखते हैं कि सी डैश ए डैश समांतर है सी ए के, इसलिए त्रिभुज A dash B C dash समरूप है त्रिभुज ए बी सी के। अतः ए डैश बी बटा ए बी बराबर है बी सी डैश बटा बी सी बराबर है तीन बटा चार के। ठीक है बच्चों, समझ में आया? हमने देखा तीनों ही भुजाएं ए डैश बी बटा ए बी बराबर है ए डैश सी डैश बटा ए सी बराबर है बी सी डैश बटा बी सी जो बराबर है तीन बटा चार। इस प्रकार हमने इसको रचना को किया। आइए बच्चों, अब आपकी प्रश्नावली ग्यारह दशमलव एक का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, सात दशमलव छः सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए और इसे पाँच संबंधे आठ अनुपात में विभाजित कीजिए। दोनों भागों को मापिए, रचना का औचित्य भी दीजिए। ठीक है बच्चों, ये हमने दोनों विधि से करेंगे हम, जैसे हमने अभी आपको समझाया। हमने देखा कि हमने ए बी को सात दशमलव छः सेंटीमीटर ले लिया, ठीक है। फिर हमने बी ए एक्स एक न्यून कोण बनाया और ए एक्स के ऊपर पाँच प्लस आठ कितने हिस्से हुए? तेरह। तो हमने तेरह भाग इस पे बना लिए A A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine, A ten, A eleven, A twelve, A thirteen. A thirteen से हमने बी को जोड़ दिया, ठीक है। और फिर हमें क्योंकि पाँच संबंधे आठ लेना था तो ए फाइव पे हमने वो कोण बराबर बनाई किसके? ए ए तेरह बी के बराबर कोण बनी ए ए पाँच सी। और हम देखते हैं कि ए पाँच सी समांतर है ए तेरह बी के और ए पाँच सी ए बी को प्रतिच्छेद करता है। और हमने नापा तो ए सी आया दो दशमलव नौ सेंटीमीटर और सी बी आया चार दशमलव सात सेंटीमीटर। आइए अब इस रचना की पुष्टि समझ लेते हैं। हम देख रहे हैं ए पाँच सी समांतर है ए तेरह बी के, तो हमने पढ़ रखा है आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय द्वारा त्रिभुज ए ए तेरह बी में हमें क्या दिया हुआ है? ए सी बटा सी बी बराबर है ए ए पाँच बटा ए पाँच ए तेरह। इसको हम समीकरण संख्या एक ले लेते हैं। आकृति में ए ए पाँच और ए पाँच ए तेरह में रेखाखंड को क्रमशः पाँच और आठ बराबर भाग हैं। इस प्रकार ए ए पाँच बटा ए पाँच ए तेरह बराबर हुआ पाँच बटे आठ। इसको हम समीकरण संख्या दो ले लेते हैं। अब समीकरण संख्या एक और दो से हम तुलना करके हम पाते हैं कि ए सी बटा सी बी बराबर हुआ पाँच बटे आठ। अतः रचना की पुष्टि हो जाती है और हमने माप के देखा ए सी बराबर है दो दशमलव नौ और सी बी बराबर है चार दशमलव सात सेंटीमीटर। आइए बच्चों, इसको हम दूसरी विधि से करके देखते हैं। ये हमारे पास सात दशमलव छः सेंटीमीटर ए बी रेखाखंड है और इसको हम पाँच संबंधे आठ अनुपात में विभाजित करेंगे, ठीक है। दोनों भागों को मापेंगे और रचना का औचित्य भी देंगे। हमने यहाँ पर ए बी को सात दशमलव छः सेंटीमीटर लिया, फिर हमने ए एक्स एक किरण बनाई और बी वाई दूसरी किरण बनाई, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि ए पाँच ए बी कोण और ए बी वाई कोण दोनों बराबर हों।
ए एक्स किरण पे हमने पाँच बराबर हिस्से काटे। देखिए पाँच संबंधे आठ है, इसलिए पाँच हिस्से यहाँ और बी वाई पे आठ हिस्से। B B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven, B eight. फिर हमने ए पाँच और बी आठ को जोड़ दिया और हम देखते हैं कि ये रेखा ए बी को सी पे प्रतिच्छेद करती है। ध्यान दीजिए ए सी और सी बी ये हमें आएगा पाँच संबंधे आठ। आइए इस रचना की पुष्टि देख लेते हैं। हमारे पास कोण ए पाँच ए सी बराबर है बी आठ बी ए के, ये एकांतर कोण है और कोण ए पाँच सी ए बराबर है कोण बी आठ सी बी के। क्यों? क्योंकि ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण है। इस प्रकार त्रिभुज ए ए पाँच सी समरूप है त्रिभुज बी बी आठ सी के। कैसे? ए ए समरूपता कसौटी द्वारा। ए ए पाँच बटा बी बी आठ बराबर है ए सी बटा सी बी के, परंतु रचना द्वारा हमने देखा ए ए पाँच बटा बी बी आठ बराबर है पाँच बटा आठ, अतः ए सी बटा बी सी भी बराबर हुआ पाँच बटे आठ के। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि बिंदु सी ए बी को पाँच संबंधे आठ अनुपात में विभाजित करता है और हमने नाप के देखा कि ए सी बराबर आया दो दशमलव नौ सेंटीमीटर और बी सी बराबर आया चार दशमलव सात सेंटीमीटर। हम किसी भी विधि से इसको बना सकते हैं। आपकी NCERT पुस्तक में दोनों विधियां बहुत अच्छे से समझा रखी हैं। आइए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर भुजाओं वाले एक त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर इसके समरूप एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं दिए हुए त्रिभुज की संगत भुजाओं की दो बटा तीन गुनी हो। ठीक है, इसमें हमने ए बी बनाया चार सेंटीमीटर, फिर हमने ए से पाँच सेंटीमीटर की हमने आर्क खींची और फिर बी से हमने छः सेंटीमीटर की आर्क खींची और ए सी और बी सी को बना दिया, जोड़ दिया, तो हमें इस प्रकार ए बी सी त्रिभुज मिल गया। अब हमने ए एक्स यहाँ पर एक किरण बनाई, जिससे कि बी ए एक्स एक न्यून कोण हो, और ए एक्स पर हमने तीन बराबर हिस्से काटे। क्यों? क्योंकि दो बटा तीन में तीन बड़ा है, इसलिए हमने इसके तीन भाग किए और तीनों भाग बराबर हैं। ए ए वन बराबर है ए वन ए टू के और ए वन ए टू बराबर है ए टू ए थ्री के। अब हमने ए थ्री बी को जोड़ दिया और फिर हमने ए टू बी डैश समांतर बनाया ए थ्री बी के, जैसे हमने पहले बनाया था। इन दोनों कोण को हमने बराबर बनाया। हम देखते हैं कि बी डैश ए बी को प्रतिच्छेद करता है बी डैश पर, और हमने फिर ए बी सी कोण को A B dash C dash कोण के बिल्कुल बराबर बनाया, जिससे कि बी डैश सी डैश समांतर हुआ बी सी के। आइए अब इस रचना की पुष्टि समझ लेते हैं। बी डैश सी डैश समांतर है बी सी के रचना द्वारा, और हमारे पास कोण A B dash C dash बराबर है कोण ए बी सी के। क्यों? क्योंकि ये संगत कोण है। और त्रिभुज A B dash C dash और त्रिभुज ए बी सी में हमारे पास कोण A B dash C dash बराबर है कोण ए बी सी के, क्योंकि अभी अभी हमने दिखाया है कि ये संगत कोण है। और हमें ये भी पता है कि कोण B dash A C dash और कोण बी ए सी, ये देखिए ये उभयनिष्ठ हैं। ठीक है, इस प्रकार हमारे पास त्रिभुज A B dash C dash समरूप हुआ त्रिभुज ए बी सी के। कैसे? ए ए समरूपता कसौटी द्वारा। और हम देखते हैं कि ए बी डैश बटा ए बी बराबर है बी डैश सी डैश बटा बी सी, जो बराबर है ए सी डैश बटा ए सी के। ठीक है, इसको हम समीकरण संख्या एक ले लेते हैं। अब त्रिभुज A A two B dash और त्रिभुज ए ए थ्री बी को देखिए। इन दोनों में हमारे पास A two A B dash और ए थ्री ए बी, ये क्या हुई? ये उभयनिष्ठ कोण हुआ। और हमारे पास दूसरा कोण A A two B dash बराबर हुआ ए ए थ्री बी के। क्यों? क्योंकि ये दोनों संगत कोण हैं। इस प्रकार त्रिभुज A A two B dash समरूप हुआ ए ए थ्री बी के ए ए समरूपता प्रमेय द्वारा।
और हम लिख पाएंगे अब ए बी डैश बटा ए बी बराबर है बी डैश सी डैश बटा बी सी, जो बराबर है ए सी डैश बटा ए सी, और इसको हमने लिखा दो बटा तीन। ए बी डैश इस प्रकार बराबर हुआ दो बटा तीन गुना ए बी के और बी डैश सी डैश बराबर हुआ दो बटा तीन बी सी के और ए सी डैश बराबर हुआ दो बटा तीन ए सी के। अतः रचना की पुष्टि हो जाती है। समझ में आया बच्चों? इसी प्रकार आप प्रश्नावली के दूसरे प्रश्न भी हल करके देखिएगा। आइए बच्चों, अब गृह कार्य का समय। दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। पहला प्रश्न, एक रेखाखंड ए बी को पाँच संबंधे सात के अनुपात में विभाजित करने के लिए पहले एक किरण ए एक्स खींचिए ताकि कोण बी ए एक्स एक न्यून कोण हो और फिर किरण ए एक्स को समान दूरियों पर बिंदु अंकित किए जाएं ताकि इनकी न्यूनतम संख्या हो। पहला विकल्प है आठ, दूसरा विकल्प है दस, तीसरा विकल्प है ग्यारह और चौथा विकल्प है बारह। प्रश्न दूसरा, एक रेखाखंड ए बी को चार संबंधे सात के अनुपात में विभाजित करने के लिए पहले एक किरण ए एक्स इस प्रकार खींची जाती है कि कोण बी ए एक्स एक न्यून कोण हो और फिर किरण ए एक्स पर समान दूरियों पर बिंदु A one, A two, A three अंकित किए जाते हैं और बिंदु बी को निम्नलिखित से मिलाया जाता है। पहला ऑप्शन है ए बारह, दूसरा है ए ग्यारह, तीसरा विकल्प है ए दस और चौथा विकल्प है ए नौ। तीसरा प्रश्न, लंबाई सात सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए। इस पर स्थित एक बिंदु P ज्ञात कीजिए जो इस रेखाखंड को तीन संबंधे पाँच के अनुपात में विभाजित करे। चौथा प्रश्न, एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें बी सी बराबर छः सेंटीमीटर, ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण ए बी सी बराबर साठ डिग्री हो। फिर एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं ए बी सी की संगत भुजाओं की तीन बटा चार गुनी हो। पांचवा प्रश्न, एक त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें बी सी बराबर है सात सेंटीमीटर, कोण बी बराबर है पैंतालीस डिग्री, कोण ए बराबर है एक सौ पाँच डिग्री। फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं ए बी सी की संगत भुजाओं की चार बटा तीन गुनी हो।
आइए बच्चों, अब सारांश की ओर ध्यान देते हैं। इस अध्याय में आपने देखा कि निम्न रचनाएं किस प्रकार की जाती हैं। पहला, एक रेखाखंड को एक दिए गए अनुपात में विभाजित करना। दूसरा, एक दिए गए त्रिभुज के समरूप त्रिभुज की रचना करना जबकि स्केल गुणक दिया गया हो। स्केल गुणक एक से कम या एक से अधिक हो सकता है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आज का पढ़ाया हुआ पाठ आपको समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिएगा और आप ये रचनाएं बना पाएंगे। धन्यवाद।